जय श्री राधे। दशहरे पर बन रहे हैं दो शुभ संयोग। पूजा पाठ से लेकर नई गाड़ी खरीदने का ये है एक सही समय। इस बार विजयदशमी पर दो शुभ संयोग बन रहे हैं, तो ऐसे में इनकी क्या मान्यताएं हैं और उस दिन कैसे आपको पूजा पाठ करनी चाहिए, आइए हम आपको बताते हैं। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए और एक अच्छा सा कमेंट भी जरूर किया कीजिए। नवरात्रि की शुरुआत 15 अक्टूबर 2023 से हो रही है, जो 23 अक्टूबर 2023 तक रहेगी। इसके अगले दिन यानी 24 अक्टूबर 2023 को विजयदशमी का पावन पर्व मनाया जाएगा। हिंदू धर्म में विजयदशमी का पर्व बड़ी ही धूमधाम के साथ मनाया जाता है और इस दिन भगवान श्री राम ने लंकापति रावण का वध किया था और इसी दिन को अधर्म पर धर्म की विजय भी हुई थी, इसके रूप में ये मनाया जाता है। कहते हैं कि इस दिन मां दुर्गा ने महिषासुर का भी वध किया था, इसलिए विजयदशमी के त्योहार के कई बड़े मायने होते हैं। और इस दिन आपको कैसे पूजा पाठ करनी चाहिए और इस दिन इस साल विजयदशमी पर क्या शुभ संयोग बन रहे हैं, इस विषय में हम आपको बताते हैं। तो आइए हम आपको इसकी जानकारी देते हैं। विजयदशमी 2023 तिथि और शुभ मुहूर्त। विजयदशमी का त्योहार अश्वनी माह की कृष्ण पक्ष की दशमी के दिन मनाया जाता है। तो इस साल ये दिन 24 अक्टूबर 2023 को मनाया जाएगा। हालांकि विजयदशमी की शुरुआत 23 अक्टूबर 2023 को शाम पांच बजकर चौवालीस मिनट पर ही शुरू हो जाएगी, जो कि 24 अक्टूबर शाम तक रहने वाली है। तो ऐसे में इस बार विजयदशमी पर दो शुभ संयोग बनने जा रहे हैं और इन शुभ संयोगों में पूजा पाठ या कोई भी नया काम आप शुरू करना चाहें तो वो लाभकारी माना जाता है। रवि योग, पहला जो योग बन रहा है वो रवि योग बन रहा है। विजयदशमी पर 24 अक्टूबर को सुबह छह बजकर सत्ताईस मिनट से दोपहर तीन बजकर अड़तीस मिनट तक, शाम को छह बजकर अड़तीस से अगले दिन सुबह छह अट्ठाईस तक रवि योग बना रहेगा। कहते हैं कि रवि योग में किया गया कामों को शुभ फल मिलता है और इस योग में गृह प्रवेश, नौकरी, यात्रा जैसे शुभ कार्य किए जा सकते हैं। दूसरा है वृद्धि योग। विजयदशमी में के दिन वृद्धि योग भी बन रहा है, जो कि 24 अक्टूबर 2023 को दोपहर तीन बजकर चालीस मिनट से शुरू होगा और रात तक वो रहेगा। कहा जाता है कि वृद्धि योग में पूजा पाठ, धर्म कर्म करने से जातकों को उसका दुगना फल प्राप्त होता है और उनकी सारी मनोकामनाएं पूरी हो जाती हैं। तो ऐसे करें विजयदशमी की पूजा। आइए जानते हैं विजयदशमी की पूजा करने के लिए हमें क्या करना है। विजयदशमी की पूजा करने के लिए घर के ईशान कोण में आठ कमल की पंखुड़ियों से अष्टदल चक्र बनाया जाता है।
और उसके बाद अष्टदल के बीच में अपराजिता नमः मंत्र का जाप करना चाहिए। माँ दुर्गा के साथ ही भगवान श्री राम की भी पूजा करनी चाहिए। इतना ही नहीं, विजयदशमी के दिन बही खाते और शास्त्रों की पूजा भी की जाती है। शास्त्रों की, शस्त्रों की, इनको पूजा स्थल पर रखकर रोली, अक्षत इन्हें अर्पित करें और पूजा में शमी की पत्तियों को जरूर शामिल करें। जिसके यहाँ जो कार्य क्षेत्र होता है वो उसी हिसाब से इसमें पूजा होती है। क्षत्रिय शस्त्रों की पूजा करते हैं, शस्त्रों की। ब्राह्मण वर्ग अपने वेद पुराण, अपने शास्त्रों की पूजा करते हैं। जो बनिया वर्ग होता है, वैश्य वर्ग, उनके यहाँ बही खाते आदि की पूजा की जाती है। इसी तरीके से जिसका जो काम होता है, कोई दर्जी है तो वो अपनी मशीन आदि की पूजा करता है। जिसका जो कार्य क्षेत्र होता है उस दिन उसकी वो पूजा जरूर करनी चाहिए। इसी तरह से ऐसी ही अच्छी अच्छी वीडियोस को जानने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और मेरी वीडियो को शेयर कीजिए। जय श्री राधे।